नमस्कार दोस्तों, मैं आपके लिए लेके आई हूँ सर्दियों में बनने वाली इस खास mithai की recipe को, जिसे हम झटपट से बना के तैयार करेंगे और बहुत ही इजी तरीके से इसे बनाएंगे। और इस mithai की खास बात यह है कि इसे आप बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं हम इस mithai को। अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट में भी बताएं कि आज की recipe आपको कैसी लगी।
वाह, देखिए आप कितनी खूबसूरत हमारी mithai यहाँ पे बन के तैयार हुई है। कोई बता नहीं सकता है कि ये मक्के के आटे से बनी हुई है। स्वाद में भी बिल्कुल बहुत ही बढ़िया है। तो चलिए जल्दी से बनाते हैं। मैंने यहाँ पे कोई भी कढ़ाई ले ली है, आप किसी भी बर्तन का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें ये डाल देंगे हम मक्के का आटा। 1 कप हमने लिया है, जिसे छान लिया था। ये मैंने मार्केट का आटा लिया है, बहुत ही ईजिली मिल जाता है। अब हम धीमी आंच में इसे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। 3 से 4 मिनट लग जाएंगे हमें इसे हल्का सा भूनने के लिए। और इसी से आज हम mithai बना के तैयार करेंगे। ना हम इसमें मावा डालेंगे और ना ही मिल्क पाउडर डालेंगे। ईजिली हमारी mithai बन के तैयार हो जाएगी। बस हमें धीमी आंच में इसे चलाते रहना है। और जैसे बेसन की मिठाइयाँ वगैरह अच्छी लगती हैं, इसी तरह से मक्के के आटे की mithai भी आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो बस धीमी आंच में हम इसे चलाते रहेंगे और ना ही हमें दूध की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही किसी ड्राई फ्रूट की, और ईज़िली हम इस mithai को बना पाएंगे सिर्फ मक्के के आटे से। तो बस धीमी आंच में हमें इसे चलाते हुए भून लेना है। जब ये भून जाएगा तो इसका हल्का सा आपको कलर सा चेंज होते हुए दिखेगा और बहुत ही बढ़िया कलर आ जाएगा इसमें। तो इस तरह से हम इसे धीमी आंच में लगातार चलाते हुए भून लेते हैं। मक्के के आटे को भूनना बहुत ही ज़रूरी है, इससे इसमें कोई कच्चापन नहीं रहेगा और mithai भी स्वादिष्ट बनेगी। अगर हम भूनेंगे नहीं तो हमारी mithai जो है चिपचिपी सी अजीब सी बनेगी। तो इस तरह से हम इसे भून लेंगे। इसमें हम थोड़ा सा देसी घी का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे mithai का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। मैंने अभी 1 चम्मच इसमें देसी घी डाल दिया है। अगर आप देसी घी नहीं डालना चाहते हैं तो वनस्पति घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और बस हम इसे इसी तरह से चलाते हुए भून लेंगे। हल्का सा आपको इसका कलर सा चेंज होते हुए दिख रहा होगा। बस इसी तरह चलाएंगे, इसमें कोई गुलठे या ये नीचे से लगे नहीं। और धीरे धीरे हम थोड़ा थोड़ा घी ऐड करेंगे, जिससे हमारी mithai बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो मैंने यहाँ पे 2 चम्मच घी इसमें डाल दिया है। कुल मिला के हम इसमें 1/4 कप घी का इस्तेमाल करने वाले हैं।
क्योंकि इसमें ना ही हम मिल्क पाउडर डाल रहे हैं, दूध भी नहीं डाल रहे, मावा भी नहीं डाल रहे, इसलिए मैंने यहाँ पे देसी घी का इस्तेमाल किया है इस mithai को बनाने के लिए। और जब ये अच्छे से भुन जाएगा तो इससे अच्छी सी खुशबू आएगी, या फिर आप इस तरह से भी चेक कर सकते हैं, इसका हल्का सा आपको कलर चेंज होते हुए दिखने लगेगा। जैसे ये भुंज के तैयार होगा वैसे ही हम गैस को बंद कर देंगे और 1 मिनट के लिए हम इसे इसी तरह से चला लेंगे ताकि ये नीचे से लगे नहीं, क्योंकि गैस बंद में अगर हम इसे छोड़ देंगे तो ये कढ़ाई में लग सकता है। तो बस इसे निकाल लेते हैं और बाकी का बचा हुआ घी भी हम ऐड कर देते हैं। और इस समय मैंने गैस को बंद रखा है, बंद गैस में हमने ये देसी घी डाला है और बस इसे अच्छे से मिला लेना है, क्योंकि अभी हमारी कढ़ाई काफ़ी गर्म है। तो इसे बस इस तरह से हम मिला लेंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि इसमें हम चाशनी भी नहीं बनाएंगे। ईज़िली आपको ये mithai बनाना बताएंगे, ऐसा नहीं है कि हम इसके लिए चाशनी बनाने वाले हैं तो वो भी नहीं बनाएंगे। और बढ़िया सी हमारी mithai बनके तैयार हो जाएगी। हमने इसे 1 मिनट के लिए इसी तरह चला लिया है। 1 मिनट बाद ही हम चीनी इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने पिसी हुई घर की चीनी ली है, जिसे मैंने मिक्सी के जार में पीस लिया था और इसे इस तरह से चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आप इसमें इलायची के पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर मैंने कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट इसमें नहीं डाले हैं। और अब हम इसे सिर्फ अच्छे से मिलाएंगे तो ये थोड़ा सा घी सा छोड़ देगा। थोड़ी देर इसी तरह से हम बंद गैस पे इसे मिलाएंगे और एक ट्रे ले लेंगे, उसे हम ग्रीस कर लेंगे। घी या तेल से किसी से भी आप ग्रीस कर सकते हैं। और जो mithai है वो इसमें अब हम इजीली सेट कर पाएंगे। तो इसे हम डालकर अच्छे से फैला देंगे इस तरीके से। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम यहाँ पे चम्मच का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और इसे इसी तरह से छोड़ देंगे। जब ये अच्छे से सेट हो जाएगी तब हम एक कुकीज़ कटर की सहायता से इसे कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे चाकू की सहायता से चौकोर या लंबे पीसेस भी कट कर सकते हैं। इस mithai को हमें फ्रिज में भी रखने की ज़रूरत नहीं है, सर्दियों का समय है, ये अपने आप ही इतनी बढ़िया सेट हो जाएगी बिना चीनी के, मतलब बिना चाशनी के, बिना चीनी के तो नहीं है, बिना चाशनी के ही हम इस mithai को सेट कर पाएंगे। आप चाहें तो इसके ऊपर एक एक काजू या बादाम लगा सकते हैं, जिससे ये देखने में और भी सुंदर लगने लगेगी। तो बस इसे ईजिली इसी तरह से हम बाकी की mithai भी काट लेते हैं और इसी तरह के शेप में हमने सारी mithai काटना है।
और mithai हमारी बनके तैयार हो गई है। आप देखिए कितनी खूबसूरत बढ़िया सी लग रही है। इसे हम आपको तोड़ के भी दिखाएंगे कितनी सॉफ्ट और मुलायम है। ईज़िली सी ये टूट रही है। वाह, इतनी सॉफ्ट, ये मक्खन जैसी मुंह में घुल जाने वाली mithai आपके लिए मैं लेके आई हूँ। अगर रेसिपी पसंद आ जाए तो हमारी रेसिपी को लाइक कर दीजिएगा। मिलेंगे इसी तरह की और नई नई रेसिपी के साथ हम।